Hi guys, welcome back. How are you all? उम्मीद है आप सब ठीक ही होंगे। और आज इस वीडियो का टॉपिक भी वही है जो कि आपने इस वीडियो के थंबनेल के ऊपर ही देखा होगा। तो सेम उसी तरह आज का वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट होने जा रहा है। जिन लोगों के लिए ये परेशानी है उन लोगों की ये परेशानी दूर होने जा रही है। तो बताने जा रहा हूँ इस वीडियो का टॉपिक। तो इस वीडियो का टॉपिक है कि YouTube revenue not updating, not showing in AdSense account, why, what is the problem. जी हाँ दोस्तों, पहले इस मसले की जड़ को निकालेंगे फिर इस मसले को सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको चेक करा देता हूँ। ये देखें मेरा YouTube है और यहाँ पर मैं अपने YouTube channel पे आपको दिखा देता हूँ कि मेरा YouTube channel monetise हो चुका है और यहाँ पर पंद्रह सौ से ऊपर सब्सक्राइबर हो चुके हैं और यहाँ पर डेढ़ सौ से ज़्यादा वीडियोज़ मैं यहाँ पर अपलोड कर चुका हूँ मुख्तलिफ टॉपिक्स के हवाले से। ये मेरा टेक्निकल चैनल है, तो यहाँ पर आप इसको सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको कोई सी भी वीडियो में अगर आपको लगे कि मैंने आपकी थोड़ी बहुत गाइड रहनुमाई की है तो आप उस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए इस मसले की जड़ के लिए हमें जाना होगा youtube स्टूडियो में। तो यहाँ पर मैं youtube स्टूडियो में आ चुका हूँ और यहाँ पर मैं आपको दिखाऊँगा कि मेरा रेवेन्यू कितना हो चुका है। तो यहाँ पर मैं youtube स्टूडियो के होम पेज पर आ चुका हूँ, डैशबोर्ड यानी कि यहाँ पर आप व्यू मोर में जाएंगे हम, तो यहाँ पर आपको रेवेन्यू दिखाऊंगा कि यहाँ पर day by day revenue update होता जाता है youtube स्टूडियो में। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरे लास्ट अट्ठाईस डेज़ का जो रेवेन्यू है चार पॉइंट दो तीन डॉलर्स है। और यहाँ पर इसको मैं टच करके यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर ये ऑप्शन मिल रहा है। तो इस ऑप्शन को टच करके यहाँ पर मैं आपको लाइफ टाइम का रेवेन्यू दिखा देता हूँ। तो मेरा लाइफ टाइम का रेवेन्यू कितना हो चुका है YouTube चैनल मोनेटाइज होने के बाद। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरा जो रेवेन्यू हो चुका है दस डॉलर से ऊपर बढ़ चुका है। और आप सभी को पता है कि दस डॉलर बनने के बाद हमारे adsense अकाउंट में जो हमने अपना एड्रेस दिया है, सी एन आई सी दिया है, तो वो एड्रेस हमारा वेरीफाई होता है एक पिन के ज़रिए, जो कि पिन हमें लेटर के थ्रू मिलता है हमारे घर की एड्रेस पर, और उसको हम adsense के अंदर लगा देते हैं ताकि हमारा adsense वेरीफाई हो जाए और हमारा adsense एड्रेस भी वेरीफाई हो जाए, ताकि नेक्स्ट जो पेमेंट आए वो हमें हाथों हाथ या फिर हमारे सी एन आई सी, शनाख्ती कार्ड, आधार कार्ड के ऊपर हमें मिले। तो यहाँ पर अगर आपके दस डॉलर बन चुके हैं मेरी तरह, तो आप परेशान होंगे कि ये दस डॉलर हमारे adsense अकाउंट के अंदर अपडेट क्यों नहीं हो रहे, शो क्यों नहीं हो रहे। क्योंकि आपको भी जल्दी होगी मेरी तरह के adsense का पिन वेरीफाई करा लें। तो यहाँ पर मैं adsense तो यहाँ पर मैं youtube स्टूडियो को क्लोज़ कर देता हूँ और यहाँ पर मैं adsense को लॉगिन करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर देखें मैं adsense के अंदर लॉगिन हो चुका हूँ। अगर आपको प्रॉब्लम पेश आती है कि adsense के अंदर लॉगिन कैसे होते हैं, तो उस हवाले से मैंने एक वीडियो बना के रखी हुई है। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा।
कि कैसे adsense अकाउंट के अंदर लॉगिन करना है। तो सिंपली वो वीडियो देखकर adsense के अंदर लॉगिन कर लें। अब हम बात करते हैं कि adsense लॉगिन करने के बाद यहाँ पर जो आपको रेवेन्यू शो होता है, तो वहाँ पर अगर आपको रेवेन्यू ज़्यादा शो हो रहा है और यहाँ पर कम शो हो रहा है या फिर शो ही नहीं हो रहा, तो इसका क्या मतलब है, इस हवाले से मैं आपको यहाँ पर अपडेट कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि मेरा रेवेन्यू साढ़े छः डॉलर से भी ज़्यादा यहाँ पर शो हो रहा है, हालांकि youtube studio में मेरा रेवेन्यू दस डॉलर से बढ़ चुका था। तो यहाँ पर मुझे जल्दी है कि यहाँ पर भी दस डॉलर शो हों ताकि adsense वाले मुझे एक पिन भेजें लेटर के थ्रू मेरे घर की एड्रेस पर, और वो मैं पिन वेरीफाई करा दूं ताकि मेरा adsense अकाउंट वेरीफाई हो जाए और इस परेशानी से भी मेरी जान छूट जाए। तो सिंपली अगर आपकी भी यही परेशानी है, यही कंफ्यूजन है कि यहाँ पर जो हमारा रेवेन्यू है वो अपडेट क्यों नहीं हो रहा, इसकी क्या वजह है, क्या हमारे adsense में कोई मसला आ गया है, हमारा adsense डिसेबल तो नहीं हो रहा, सस्पेंड तो नहीं हो रहा, तो इस हवाले से तमाम तर जितनी भी आपके दिमाग में जितने भी सवाल उभर रहे हैं, इन तमाम तर सवालों के जवाब इस वीडियो में आपको मिलने जा रहे हैं। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक लाजमी देखना है ताकि आपकी परेशानी भी मेरी तरह दूर हो सके। तो इसमें आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ कि यहाँ पर आप इसको ऊपर करेंगे तो यहाँ पर नीचे आपको डिटेल्स में भी शो होगा रेवेन्यू। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ऊपर लेफ़्ट साइड पे आप तीन लकीरों के निशान देख सकते हो। तीन लकीरों के निशान के ऊपर टच करोगे तो यहाँ पर देखें कि मैं adsense के होम पेज पर आ चुका हूँ। तो यहाँ पर अभी मुझे जाना है पेमेंट्स के ऊपर। तो यहाँ पर मैं पेमेंट्स के ऊपर जाऊँगा तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि पेमेंट्स का जो इंटरफेस है वो शो हो रहा है और ये अपडेट कर रहा है। तो यहाँ पर देखें कि same revenue, your revenue earnings साढ़े छः डॉलर से ऊपर आ चुकी है। और यहाँ पर आप नोट कर सकते हो कि कि यहाँ पर adsense वाले मुझे बता रहे हैं कि यहाँ पर आपका जो रेवेन्यू है वो छः सैकड़ों सिक्स फीसद सिक्स परसेंट हो चुका है, जो कि हंड्रेड डॉलर के हिसाब से है। जब मेरा हंड्रेड डॉलर हो जाएगा तो यहाँ पर मुझे पेमेंट सेंड कर दी जाएगी मेरे C N S C, Aadhaar card, शनाख्ती कार्ड के ऊपर, जो कि मैं बैंक अकाउंट में भी ले सकता हूँ। तो यहाँ पर असल बात है कि हमारा रेवेन्यू अपडेट क्यों नहीं हो रहा, यहाँ पर शो क्यों नहीं हो रहा। तो यहाँ पर आपको नीचे एक और ऑप्शन मिलेगा ट्रांसैक्शन के हवाले से। तो यहाँ पर इसको थोड़ा सा ऊपर करके आप देखेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो ट्रांसैक्शन के हवाले से कि मेरी जो अप्रैल की अर्निंग थी वो साढ़े तीन डॉलर थी और जो मई की अर्निंग थी साढ़े छः डॉलर, और जून से यहाँ पर बाईस तारीख तक जो है साढ़े छः डॉलर सेम दिखाई दे रही है। तो यहाँ पर आपने देखा कि मेरे चैनल को मोनेटाइज होते हुए तीन महीने हो चुके हैं और यहाँ पर मेरे पहले मंथ की जो अर्निंग थी वो थी साढ़े तीन डॉलर, साढ़े तीन डॉलर यहाँ पर आप देख सकते हो। और उसके अलावा दूसरे महीने की जो अर्निंग थी वो थी साढ़े छः डॉलर। तो उसके बाद की जो अर्निंग है वो अभी तक अपडेट नहीं हुई है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि फर्स्ट जून से बाईस जून तक ये अपडेट नहीं हुई है, वही सेम साढ़े छः डॉलर मुझे दिखाई जा रही है। तो यहाँ पर मैं आपको बताता चलूँ, जो तमाम तर आपकी परेशानियाँ हैं, जो तमाम तर आपके सवालात हैं, जो आपके जहन में उभर रहे हैं, उस हवाले से मैं इस सवाल का जवाब देने जा रहा हूँ कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो adsense की पॉलिसी है वो ये है कि आपका जो रेवेन्यू है वो हर महीने के दस या ग्यारह बारह तारीख के बाद यहाँ पर आपको अपडेट होकर शो होगा। अगर आपका चैनल नया नया मोनेटाइज हुआ है और उसको एक महीना भी नहीं हुआ है तो आपका रेवेन्यू डे बाय डे आपको youtube studio में तो नज़र आएगा, लेकिन यहाँ पर adsense अकाउंट में एक महीने के बाद ये नज़र आएगा। यानी कि हर महीने की दस बारह तारीख को बाद यहाँ पर आपको adsense का जो आपका रेवेन्यू है, आपका youtube का रेवेन्यू, वो आपको adsense में दस बारह तारीख के बाद हर महीने यहाँ पर अपडेट होकर आपको शो होगा। अगर आपका रेवेन्यू दस डॉलर हो चुका है और आपको पिन वेरीफाई करने की जल्दी है तो आप जल्दी कर नहीं सकते क्योंकि ये आपके हाथ में नहीं है। YouTube एनालिटिक्स जो है उसकी जो पॉलिसी है वो डे बाय डे होती है या दो दो दिन बाद वहाँ पर शो होती है। जो भी हमारा रेवेन्यू होता है वो शो होता है डे बाय डे। पर यहाँ पर जो adsense की जो पॉलिसी है वो ये है कि हर महीने के दस ग्यारह बारह तारीख के बाद यहाँ पर हमारा जो रेवेन्यू है वो अपडेट होकर यहाँ पर हमें शो होता है। तो मज़ीद इस तरह की वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिएगा। आपके एक सब्सक्राइब से मुझे बहुत खुशी होती है और मोटिवेशन मिलती है इस तरह की वीडियोस बनाने के लिए। आपकी रहनुमाई के लिए मैं वीडियोस बनाता रहूँगा। तो इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक मुझे दीजिए इजाज़त। See you, bye bye.